जहरीली होती जा रही है। पराली जलाने, वाहने से होने वाले प्रदूषण, निर्माण कार्य इस समस्या को और भी बढ़ा रहे हैं। IIT Kanpur की रिपोर्ट के मुताबिक दिल्ली में अक्टूबर से जनवरी तक प्रदूषण सबसे खतरनाक होता है। सुबह के वक्त प्रदूषण इतना ज्यादा होता है कि ऐसे वक्त में लोगों को घरों से बाहर नहीं निकलने की सलाह दी जा रही है। सात साल की रिसर्च के बाद तैयार की गई स्टडी रिपोर्ट में IIT Kanpur में कई उपाय सुझाए गए हैं जिससे दिल्ली का प्रदूषण कम हो सकता है।
हमारे साथ बात करने के लिए IIT Kanpur के professor doctor S N Tripathi ji मौजूद, उनसे बात करते हैं। सर, ये बताइए कि ये जो, जो आपकी रिपोर्ट है वो किस चीज़ पे बेस्ड है, क्या तथ्य निकल करके इसमें सामने आए हैं, कैसे लोग प्रदूषण से बच सकते हैं?
देखिए, प्रदूषण के निवारण के लिए ऑलरेडी भारत सरकार ने कई बड़े प्रोग्राम लॉन्च किए हैं, जैसे नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम है और स्टेट लेवल पे भी कई नए तरह के इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं। जहाँ तक पराली के बारे में कहा जाता है कि पराली का, पराली की जो ये जलाते हैं उसका योगदान 35 से 40 प्रतिशत होता है, खासकर नवंबर के महीनों में। उसमें भी कमी आई है। फायर काउंट्स अगर आप देखें उसमें भी कमी आई है।
सर, बचने के भी कुछ उपाय आपकी रिपोर्ट में बताए गए हैं कि पर्टिकुलर इस समय से इस समय तक पोल्यूशन ज़्यादा होता है, जिस समय बच्चे और बुजुर्ग एक्सपोजर से बचें, बाहर ना निकलें।
इसमें हमने बहुत सी स्टडी की है दिल्ली में, तो उसमें जो है डायर्नल मेजरमेंट मेटल्स का और नॉन मेटल का किया हुआ है, और उससे ये मालूम चलता है कि जब आपका मिक्सिंग हाइट सबसे शैलो होती है मॉर्निंग टाइम में, और उस समय जो रात में जो एमिशन निकलता है वो पूरा ट्रैप्ड रहता है। तो एक मॉर्निंग का जो समय होता है करीब आप मान लें चार से लेके छः बजे, उस समय में थोड़ा पोल्यूशन की मात्रा ज़्यादा होती है। तो उस समय अगर आप किसी भी तरह की आउटडोर एक्टिविटी करते हैं तो थोड़ा आपको सचेत रहने की ज़रूरत है।
वीडियो सिंह के साथ श्याम तिवारी, News State कानपुर।
तो ये कानपुर की आबादी लगातार बढ़ रही है, जिसके चलते लोगों को दिक्कतों का सामना भी करना पड़ रहा है। कानपुर डेवलपमेंट अथॉरिटी ने इस समस्या के समाधान के लिए न्यू कानपुर सिटी बसाने का एक फैसला लिया है, जिसके लिए जमीनों का अधिग्रहण भी किया जा रहा है। केडीए इस योजना को अमल में लाने के लिए प्रयास जरूर कर रहा है, लेकिन उसकी रफ्तार बेहद धीमी है। अट्ठाईस साल पहले शुरू की गई इस योजना में जमीन अधिग्रहण का काम शुरू तो हुआ, लेकिन इस प्रकरण में आगे काम को नहीं बढ़ाया गया।
कानपुर शहर की आबादी बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, ऐसे में एक नया टाउनशिप बसाए जाने की योजना है। केडीए ने इस ज़रूरत को समझते हुए कानपुर में एक नया टाउनशिप बसाने के लिए न्यू कानपुर सिटी योजना तैयार की। उन्नीस सौ छियानवे में इस योजना को तैयार किया गया था, जिसके बाद से इसे विकसित करने के प्रयास लगातार जारी हैं, लेकिन अट्ठाईस साल बाद भी इस योजना को धरातल पर नहीं लाया जा सका और अभी तक न्यू कानपुर सिटी सपना ही बना हुआ है। आपको बता दें कि मैनावती मार्ग से सिंहपुर और सिंहपुर से कल्याणपुर के बीच केडीए न्यू कानपुर सिटी योजना ला रहा है। साल उन्नीस सौ छियानवे से योजना आ रही है, लेकिन अभी तक धरातल पर नहीं आ पाई है। केडीए ने योजना को लेकर अक्टूबर दो हज़ार सत्रह से ज़मीन अधिग्रहित करने का सिलसिला शुरू किया था, जिसके चलते यहाँ के इलाकों में लेआउट और नक्शा पास करने पर रोक लगा दी थी। इसके बाद भी तमाम लोगों ने प्लाटिंग कर ली थी, क्योंकि केडीए का दावा ये था कि इस साल के आखिरी तक इस योजना को अमल में लाया जाएगा और इसके लिए ना केवल प्लॉटिंग कर दी जाएगी बल्कि आम लोगों के लिए लॉटरी भी निकाल दी जाएगी। लेकिन अभी तक ना तो ज़मीन का अधिग्रहण पूरा हो पाया है और ना ही लेआउट तैयार हो पाया है। जबकि केडीए के दावे ये हैं कि यहाँ पर ना केवल आवासीय प्लॉट दिए जाएंगे बल्कि बड़े स्कूल, बड़े अस्पताल, बड़े मॉल के लिए भी प्लॉट दिए जाएंगे। वीडियो सिंह के साथ श्याम तिवारी, News State कानपुर।